नमस्कार दोस्तों, studywithhappiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक भर्ती की जो कि निकली है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो के अंदर। दोस्तों यहाँ पर मल्टीपल वैकेंसी हैं, टेक्नीशियन, ड्राफ्टमैन और टेक्निकल असिस्टेंट। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि क्या इसमें क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या एक्सपीरियंस चाहिए। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक भी कर सकते हैं। और आपको पता होगा दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त विभाग है। ये वही विभाग है जिसने पूरी दुनिया में सबसे पहले अटैम्प्ट में मंगलयान लॉन्च किया, जो कि मंगल के ऑर्बिट में आज भी मतलब भ्रमण कर रहा है। ठीक है, तो बड़ा ही अच्छा डिपार्टमेंट है। इसके बारे में आपको बताता हूँ कि कौन-कौन सी वैकेंसी हैं। दोस्तों जिन लोगों ने आईटीआई कर रखा है तो उन लोगों के लिए भी ये वैकेंसी है। आप देखेंगे कि फिटर की वैकेंसी निकली है इसके अंदर। फिटर में दोस्तों आप देखेंगे 20 है इनकी संख्या। इसके अलावा इलेक्ट्रिक मैकेनिक, इसके लिए दोस्तों 15 वैकेंसी हैं। साथ में प्लम्बर, जितने भी ये ट्रेड है ना दोस्तों, इसके लिए आईटीआई चाहिए। और हाँ, एक चीज़ मैं और कहूँगा, अगर आपने अभी तक दोस्तों आईटीआई नहीं किया है मान लीजिए, तो अगर आपको आईटीआई करना है तो आप ऐसे विभाग में कीजिए जिसकी वैकेंसी ज़्यादा निकलती रहती है। आप देखेंगे फिटर वगैरह की वैकेंसी भी जल्दी आती रहती है दोस्तों। और साथ में एक वैकेंसी और है जिसे हम ड्राफ्टमैन कहते हैं, ठीक है, मानचित्रकार। आपने देखा होगा यूपी ट्रिपल एस सी में भी अभी वैकेंसी निकली थी मानचित्रकार की। तो उसमें भी दोस्तों अगर आप करना चाहते हैं और आपका इसमें शौक है, थोड़ी आर्ट वगैरह आपकी अच्छी है, तो आप इस वाले में भी आईटीआई कर सकते हैं। फिर है दोस्तों वेल्डर में है, मैकेनिस्ट की है, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों ड्राफ्टमैन की 10 वैकेंसी जो है इसमें आपको ड्राफ्टमैन की देखने को मिलेंगी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें क्या मांगा गया है, आईटीआई मांगा गया है, ठीक है दोस्तों। आईटीआई मतलब आपका कम से कम टेंथ होना चाहिए और फिर आईटीआई ड्राफ्टमैन मैकेनिकल ट्रेड में, ठीक है। फिर है दोस्तों, हाँ, छियालीस सौ ग्रेड पे की भी नौकरी है इसके अंदर। अब छियालीस सौ ग्रेड पे की कौन सी है ये मैं आपको बताता हूँ। टेक्निकल असिस्टेंट, टेक्निकल असिस्टेंट में दोस्तों आपको क्या चाहिए, देखिए मैकेनिकल में आपके पास 20 वैकेंसी है और इस वैकेंसी के लिए दोस्तों आपके पास फर्स्ट क्लास डिप्लोमा यानी कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने अगर पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा कर रखा है दोस्तों तो आप ये डाल सकते हैं। उसके अलावा 12 जो वैकेंसी है वो इलेक्ट्रॉनिक्स की हैं, उसमें दोस्तों आपको चाहिए डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, यानी कि अगर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में है मगर फर्स्ट क्लास है दोस्तों, क्योंकि विभाग ही ऐसा है फर्स्ट क्लास, तो इसमें ज़्यादातर जो डिग्रियाँ मांगी गई हैं वो फर्स्ट क्लास ही मांगी गई हैं। फिर सिविल में आप देख सकते हैं दोस्तों, सिविल में अगर आपने कर रखा है डिप्लोमा तो सिविल के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरी वैकेंसी है। सैलरी के बारे में आप देख सकते हैं, जो टेक्निकल असिस्टेंट है दोस्तों वो चवालीस हज़ार नौ सौ यानी कि ये छियालीस सौ ग्रेड पे पहले जिसे बोलते थे, तनख्वाह लगभग इसमें साठ हज़ार बनती है, ठीक है। और अगर हम बात करें आयु सीमा की, तो आयु सीमा है दोस्तों अट्ठारह से लेकर पैंतीस वर्ष तक। और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिस भी कैटेगरी को एज में रिलैक्सेशन मिलता है वो मिलेगा ही, क्योंकि ये भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही विभाग है। तो यही जानकारी थी दोस्तों। इसी तरीके की जो भी नई भर्ती निकलती है उसके बारे में मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताता रहता हूँ और अलग-अलग जॉब के प्रोफाइल भी आपको हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। जल्दी ही मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।